सुरेश और वित्या की शादी को एक साल पूर्वा होने को था दुनों एक दुजरे के साथ काफी खुश थे वित्या को नई नई जगह पर जाना बहुत पसंद था लेकिन सुरेश औफिस के कामों की वजह से वित्या को कहीं कुमने ले जाने का वक्त ही नहीं निकाल पाता था थोड़ी दिन बाद उनकी मेरेज एनिवर्सरी आ रही थी दोनों ने अपनी एनिवर्सरी को स्पेशल बनाने के लिए कहीं दूर नई जगह पर जाने का सोचा फिर रात को दोनों साथ में बैठ कर लैपटोप में कोई अच्छी जगह के बारे में सर्च करने लगे स्क्रॉल करते करते उनकी नजर एक महल की फोटो पर पड़ी महल दिखने में काफी सुन्दर दिखाए दे रहा था दोनों ने देखने के साथ ही वही जाने का सोच लिया क्योंकि वो जगह उनके लिए नहीं थी और इंटरनेट पर भी उन फोटो के अलावा कोई और जानकारी नहीं थी अंगली सुबर दोनों गुगल मेप के सहारे उस जगह पर जाने के लिए निकल गए मिध्या फॉन में देख रास्ता बताने लगी और सुरेश उसके अनुसार गाड़ी चलाने लगा मेप में अब थोड़ी ही दूरी पर महल दिखाए दे रहा था मेप देखकर विध्या ने सुरेश को राइट लेने को बोला सुरेश ने दूरन ड्रेक मार दी क्योंकि राइट की दरब गना जंगल था और काफी डराणा भी दिखाए दे रहा था जंगल के बीच में एक कच्चा रस्ता जा रहा था पर मेप के हमों साथ सुरेश में गाड़ी स्टाथ पर राइट ले लिया रास्ता कच्चा होने की वज़ा से रास्ते पर कहीं कहीं गट्टे थे गटे होने की वज़ा से सुरेश गाड़ी दीरे दीरे चला रहा था लेकिन गाड़ी चलते चलते अचानक रूप गई सुरेश और विद्या दोनों सोच में पड़ गए कि अचानक गाड़ी क्यों बन हो गई सुरेश ने गाड़ी को देखा तो गाड़ी में सब ठीक था फिर भी पता नहीं गाड़ी चालू नहीं हो रही थी दोनों गने जंगल में थे और आसपास कोई मदद करने वाला भी नहीं दिखाय दे रहा था फिर दोनों गाड़ी को वही पर छोड़ कर पैदल ही महल तक जाने लगे वो दोनों थोड़ा ही आगे बटे होंगे कि तभी अचानक उनकी गाड़ी के पास गाड़ी पर गिर गया सुरेश और विद्या काफी डर दे और जल्दी से दोनों महल की तरफ आगे बटने लगे चलते जलते उन्हें महल उनके सामने ही दिखाय दिया महल उस फोटो से भी ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा था महल की खिर्कियों से रोंग की रोशनी बाहर तक दिखाई दे रही थी महल में लगाई हुई कंदिल महल के रूप में चार चांद लगा रही थी दोनों जैसे महल की रोश्णी में खीचे जा रहे थे और महल में चले गए महल में काभी चाहल पहल थी सुरेश और विद्या ने रिसेप्शनिष्ट के पांस जाकर रूम भूट की तो रिसेप्शनिष्ट ने उनको रूम नमबर 333 की चाबी दी फिर वो दोनों अपने रूम में चले गए रूम काभी बड़ा और शांदार था सुरेश और विद्या दोनों खिड़की के पांस खड़े होकर महल के बाहर का नजारा देखने लगे तब ही उनकी नजर एक बुड़े औरत पर पड़ी जो दिखने में काभी डरावने लग रही थी वह उरत उनकी तरफ ही देख रही थी और आस रही थी ये देख विद्या थोड़ी डर गई परन्तु सुरेश ने कोई पागल उरत होगी ये बता कर उसके मन से डर को निकाल दिया लंबा सफर तै करने की वज़ा से दोनों काभी धट गए थे और थोड़ी देर आराम करने का सोच बेड़ पर लेड़ गए धकान की वज़ा से उनकी आँख कब लग गई उन्हें पता भी नहीं चला दोनों सुए थे तभी उन्हें किसी के कुंगरू और संगीत की आवाज सुनाए दी इतनी रात को कौन नाच रहा है ये देखने के लिए दोनों अपने रूम से बाहर आए उरे महल में कुंगरू और संगीत के अलावा और कोई आवाज नहीं आ रही थी दोनों आवाज को सुनते हुए आवाज की तरफ आगे बढ़ने लगे वो जैसे जैसे आगे बढ़ रहे थे जैसे विरसे आवाज और की देश हो रहे थी आवाज को तुनते तुनते दोनों विक रूम के बाहर खड़े बगर जहां से सबसे जहाँ आवाज आए थी उस रूम को देखकर दोनों गपरा गए पूरी रूम में एक अजीब सी चुप्टी फैल चुपी थी तभी अचानक खिड़की अपने आप खुल बंद होने लगी जुमर की लाइट शुरू बंद होने लगी ये सब देख दोनों बहुत गपरा गए पर हिमत जुटा कर खिड़की बंद करने गए तब अचानक फिर से गुंगरू की आवाज आना शुरू हो गए तो वो लोग फिर से रूम के बाहर जाकर देखते है लेकिन वहाँ जो चपरा था उसे देख दोनों की आँखे फटकी पूदे रहे गए एक और पैरों में गुंगरू बांगर और हाथ में इस आदमी का सर पकड़े लुए नाचे जा रही थी उसके पूरे बाल पिखरे थे उस आदमी के सर में से उनकी बुंदे ये रही थी नाचते नाचते वो औरत उनके सामने देखती है और हसने लगती है फिर उसके हाथ में तकड़े सर को उंचा कर उसमें से निकल रहे खुम से खुद के बाल पिगाने लगी सुरेश और विद्या दोनों डर के मारे महल से बाहर आ गए लोग जैसे ही बाहर आये वो महल का पूरा रूप बदल चुका था आलिशान महल अब खंडर बन चुका था दोनों वहां से बापने की कोशिश करते हैं तब ही उनके सामने वो औरत आकर नाचने लगती है किन्तु विस बार उसके हाथों में किसी और का नहीं और सुरेश और विद्या के कटे बूरे सर थे और वो उनके सामने नाचे जा रही थी कि तब पवन की एक लहर आई और सुरेश और विद्या के सर उनकी धड़ से अलग हो गए दोनों के सर और धड़ जमीन पर गिर गए और दोनों की मौत हो गए उनके मड़ते ही वो ओरत जोर जोर से हसने लगी और विद्या के पास बैट जोर उसका मास आने लगी आखिर कौन थी ये औरत और क्यों उसने सुरेश और विद्या को मारा था क्या सुरेश के घरवालों को ये गटना कभी पता भी चलेगी कि उनके बेटे और बहो के साथ क्या हुआ ये जानने के लिए उसरे पाप की पतिक्षा कीजिए अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले